तो गाइस पोकेमोन की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐश का रियलू जो कि इवॉल्व होने वाला है, तो इसके ऊपर आज हम बात करेंगे और ये सब कंफर्म भी हो चुका है। तो मेरे पास इसके लिए कुछ मर्चेंडाइज और एक वीडियो क्लिप है, तो उससे हम साबित कर सकते हैं कि हमें जल्दी लुकारियो के फॉर्म में देखने के लिए मिलेगा। तो अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पोकेमोन जर्नीज के हाल ही के एपिसोड में हमने देखा था जब ऐश अपने पिकाचू को यूज़ करने वाला था तब वहाँ पर रियलू आ गया था। तो इससे एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि रियलू को अभी बैटल करना है और उसे स्ट्रॉन्ग बनना है। और वैसे भी जब रियलू ने कोरिना के लुकारियो को देखा था ना, तब से इसमें एक अलग ही जोश आ चुका है और मेरे हिसाब से इस पोकेमोन को इवॉल्व होना है। वैसे तो हम सभी को पता है ऐश अपने पोकेमोन को बहुत ज़्यादा कम इवॉल्व करता है, पर इस बार की टीम में वो अपने सारे पोकेमोन को इवॉल्व कर रहा है जिससे उसकी एनर्जी बढ़ जाए और फिर वो लियोन से भी आसानी से बैटल कर सकता है। और हमारे पास इस मर्चेंडाइज से तुम देख सकते हो कि यहाँ हमें लुकारियो दिखाया गया है और पर्सनली इसे देखने के बाद ऐसा लगता है कि ये रियलू है। और मेरे हिसाब से इस दूसरे मर्चेंडाइज में ऐश के बहुत सारे पोकेमॉन्स को बताया गया है और गो के सोबल को भी बताया गया है। और यहाँ पर ऐश के दो पोकेमॉन इवॉल्व होने वाला है और इसमें हमें लुकारियो इवॉल्व होते हुए देखने के लिए मिलेगा और उसी के साथ सरफेज भी इवॉल्व होते हुए देखने के लिए मिलेगा, जिसे ऐश ने गैलारियन फारफेच के रूप में पकड़ा था। और मेरे हिसाब से ये दोनों मिलकर ऐश की टीम को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देंगे। ये थे कुछ मर्चेंडाइज जिन्हें देखने के बाद तुम्हें पता चल गया होगा कि ऐश का लुकारियो इवॉल्व होने वाला है। अब मैं तुम्हें आगे ऐश के लुकारियो को इवॉल्व होते हुए की एक वीडियो क्लिप दिखाने वाला हूँ और उससे पहले तुम्हें रियलू के बारे में जान लेना चाहिए कि इसके आंखों में कैसी चमक है, जिसे देखने के बाद तुम कह सकते हो कि ये ऐश का रियलू है जो कि लुकारियो में इवॉल्व होने वाला है। तो तुम ये वीडियो क्लिप देख सकते हो, इसे देखने के बाद तुम्हें यही लगेगा कि ऐश का रियलू इवॉल्व हो चुका है। और मेरे हिसाब से ये वीडियो क्लिप एडिटेड है, इसे देखने के बाद ऐसा ही लगता है कि अपने लुकारियो के फॉर्म में आ चुका है। और वैसे भी ऐश के पास ऑरा बॉन्ड है जिसके हिसाब से इसका लुकारियो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। और मेरे हिसाब से ये अपने रियलो के फॉर्म में बहुत ज़्यादा क्यूट दिखता है, पर जब ये अपने लुकारियो के फॉर्म में आ जाएगा तब ये थोड़ा सा सीरियस रहेगा और मेरे हिसाब से ये अपने बैटल में ज़्यादा ध्यान देगा। पर मुझे एक चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, ऐश को अपने गैलारियन फारफेच को इवॉल्व नहीं करना चाहिए था, पर वो आगे से इवॉल्व कर देगा सरफेज में, क्योंकि मुझे सरफेज की डिज़ाइन बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और मेरे हिसाब से आगे के एपिसोड में तुम्हें रियलू को बैटल करते हुए देखने के लिए मिलेगा। वैसे भी आगे की समरीज में हमें बताया गया है कि ऐश अपने रियलू को ज़्यादा बार यूज़ करने वाला है, उसी समय शायद वो लुकारियो में इवॉल्व हो जाए, ऐसा कुछ हमें देखने के लिए मिल सकता है। और ऐसा ही कुछ हमें गैलारियन फारफेच के साथ भी देखने के लिए मिल सकता है। तो गाइस आपके क्या ओपिनियन है ऐश के लुकारियो के बारे में, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर देना, लाइक में 400 लाइक्स, इसे जल्दी से पूरा कर देना। और अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना।
और उस बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो गाइज मैं आप सभी के लिए एक और पोके क्विज लाया हूँ। मुझे इस पोकेमॉन का नाम तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अभी के लिए तो मैं थोड़े से इजी से पोके क्विज ला रहा हूँ, इसके बाद थोड़े से हार्ड पोके क्विज आएंगे। तो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।